Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की chapter wise very important MCQs question का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जो ओलंपिक से टॉपिक चल रहा है। ओलंपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज का ये पार्ट टू है। दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT, Rajasthan PTI, DSSB किसी भी स्टेट की तैयारी सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। जैसा कि दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक कालीन ओलंपिक का पितामह किसे कहा जाता है? जैसा कि दोस्तों आधुनिक कालीन ओलंपिक का पितामह बैरन पियरे डी कुबर्टिन को कहा जाता है, जो इन्होंने नौ छह अप्रैल अठारह सौ छियानवे एथेंस में प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल का आयोजन एथेंस के पैनाथेनिक स्टेडियम में शुरू किया। जैसा कि दोस्तों इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी कि आईओसी की स्थापना यानी गठन किया 23 जून अठारह सौ चौरानवे में पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर, जिसका मुख्यालय लोसाने स्विट्जरलैंड है। तो दोस्तों आधुनिक ओलंपिक को स्टार्ट करने के उद्देश्य से ही आईओसी की स्थापना इन्होंने 23 जून अठारह सौ चौरानवे में किया और उसके बाद 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को पहला आधुनिक ओलंपिक खेल एथेंस के पैनाथेनिक स्टेडियम में शुरुआत किया गया। इस प्रकार आधुनिक ओलंपिक के पितामह कोबर्ट बैरन पियरे डी कुबर्टिन को कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुबर्टिन किस देश के निवासी थे? तो ये किस देश के थे? फ्रांस के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुबर्टिन का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म 1 जनवरी अठारह को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिया नामक स्थान, ओलंपिया नामक स्थान पर म्यूजियम किस सन में बनाया गया? तो ओलंपिया नामक स्थान पर म्यूजियम किस सन में बनाया गया? तो उन्नीस सौ तिरानवे में बनाया गया। कब बनाया गया? उन्नीस सौ तिरानवे में म्यूजियम बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईओसी का फुल फॉर्म क्या है? तो आईओसी का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। ठीक है, और इसका गठन कब किया गया दोस्तों? 23 जून अठारह अठारह सौ चौरानवे में पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर। किसके द्वारा? पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा। मुख्यालय कहाँ है? लुसाने स्विट्जरलैंड है। ठीक है, और प्रथम अध्यक्ष थे दोस्तों इसके बाइक्लास और वर्तमान अध्यक्ष थॉमस बाक हैं। इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम आधुनिक कालीन ओलंपिक कहाँ आयोजित हुए? तो प्रथम आधुनिक कालीन ओलंपिक आयोजित हुए ग्रीस की राजधानी एथेंस में। ठीक है, ग्रीस की राजधानी एथेंस में 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे में प्रथम आधुनिक कालीन ओलंपिक आयोजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम आधुनिक ओलंपिक कब आयोजित हुआ था? तो 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम ओलंपिक का उद्घाटन समारोह किस स्टेडियम में आयोजित हुआ? तो किस स्टेडियम में आयोजित हुआ? पैनाथेनिक स्टेडियम में। ठीक है, किस स्टेडियम में? पैनाथेनिक स्टेडियम में। पूरा याद रखिए, आधुनिक कालीन ओलंपिक 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे में एथेंस के पैनाथेनिक स्टेडियम में उसका उद्घाटन समारोह हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक का मुख्यालय कहाँ है? यानी इसके कहने का मतलब आईओसी का मुख्यालय, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का मुख्यालय जो है वह लुसाने स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईओसी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे और किस देश के थे? तो आईओसी के प्रथम अध्यक्ष थे डिमेट्रियास वाइक्लास, ग्रीस के। ठीक है, और वर्तमान अध्यक्ष कौन है दोस्तों? थॉमस बाक। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओलंपिक खेल का आयोजन कितने दिन चलता है? तो कितने दिन चलता है? 16 दिन तक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ओलंपिक खेल का आवंटन किसे दिया जाता है? तो ओलंपिक खेल का आयोजन दोस्तों शहर को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओलंपिक के अंतर्गत व्यक्तिगत स्पर्धा में एक देश से ज्यादा से ज्यादा कितने खिलाड़ी भाग ले सकते हैं? तो कितने ले सकते हैं? 3 खिलाड़ी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक खेल कितने सालों के अंतर्गत अंतराल पर आयोजित होते हैं? जैसा कि आप सबको पता है 4 साल के अंतराल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईओसी कितने वर्ष पहले अगले होने वाले ओलंपिक के शहर की घोषणा करता है? तो कितने वर्ष पहले करता है दोस्तों? 6 साल पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईओसी की एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग कब कब आयोजित होती है? तो यह एक साल में, ठीक है, साल में एक बार होता है तथा ओलंपिक वर्ष में दो बार, यानी कि साल में एक बार होता है और जिस वर्ष ओलंपिक होता है उस वर्ष दो बार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक का मोटो क्या है? तो जैसा कि आप सबको पता है ओलंपिक का मोटो जो है सीटियस अल्टियस फोर्टियस। क्या है? सीटियस अल्टियस फोर्टियस ओलंपिक का आदर्श वाक्य यानी कि मोटो है और इसकी रचना किए हैं हेनरी डिडान ने और इसको 1924 में आधिकारिक रूप से स्वीकार किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक के मोटो के तीनों शब्दों जो सीटीएस अल्टियस फोर्टियस है उसका क्या अर्थ है? तो दोस्तों इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं सीटीएस अल्टियस फोर्टियस यानी फास्टर हायर स्ट्रांगर, यानी सीटीएस अल्टियस फोर्टियस, ठीक है, इन तीनों का अर्थ क्या है? फास्टर हायर स्ट्रांगर। सीटीएस का अर्थ होता है फास्टर यानी सबसे तेज, अल्टियस का अर्थ होता है हायर यानी सबसे ऊंचा और फोर्टियस का अर्थ होता है स्ट्रांगर यानी सबसे बलशाली। ठीक है, तो सीटियस अल्टियस फोर्टियस सबसे तेज, सबसे ऊंचा, सबसे बलशाली। ठीक, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिया के झंडे में कितने छल्ले बने हुए हैं? जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है कि ओलंपिक के झंडे में पांच छल्ले होते हैं। ठीक है, और कौन कौन से होते हैं? नीला, पीला, काला, हरा, लाल, ये पांच रंग के पांच छल्ले होते हैं जो डब्लू के आकार बनाता है, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक के छल्लों का दाएं से बाएं रंगों का विवरण दीजिए। तो दोस्तों ओलंपिक के छल्ले का दाएं से बाएं रंगों का विवरण जो है वह है नीला, पीला, काला, हरा, लाल। ठीक है, ये सीक्वेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक के छल्लों में जो पांच रंग होते हैं वे किन महाद्वीपों को दर्शाते हैं? तो दोस्तों जो नीला, पीला, काला, हरा, लाल पांच रंग हैं, वो नीला रंग जो है यूरोप को दर्शाता है, पीला रंग एशिया महाद्वीप को दर्शाता है, काला रंग अफ्रीका महाद्वीप को दर्शाता है एंड हरा रंग ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को दर्शाता है और लाल रंग अमेरिका महाद्वीप को दर्शाता है। ठीक है, ये पांच रंग पांच महाद्वीपों को दर्शाता है, जो हमारे एकता का प्रतीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक के झंडे का आधार किस रंग का होता है? तो दोस्तों ओलंपिक के झंडे का जो आधार होता है वो दूधिया सफेद कलर का होता है। ठीक है, जैसा कि आप चित्र में देखे होंगे, जैसा कि मैं आईओसी एंड ओलंपिक के बारे में बताते समय पूरी डिटेल में इन सब के बारे में बताया है। आप ओलंपिक वाले वीडियो को जाकर के देख सकते हैं। प्राचीन ओलंपिक, आधुनिक ओलंपिक, आईओसी क्या है, इस सब के बारे में मैंने डिटेल में बता चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक ध्वज पहली बार कब और कहां फहराया गया? तो दोस्तों जैसा कि ओलंपिक ध्वज 1920 एंटवर्प ओलंपिक में बेल्जियम में सबसे पहली बार फहराया गया। जैसा कि दोस्तों ओलंपिक ध्वज को 1913 में पियरे पियरे बरेन पियरे डी कुबर्टिन ने बनाया और यह सबसे पहले फहराया गया 1920 एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक ध्वज कब और किसने तैयार किया? तो ओलंपिक ध्वज को 1913 में बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने तैयार किया और 1914 में इसका उद्घाटन हुआ और 1920 एंटवर्प ओलंपिक बेल्जियम में सबसे पहले फहराया गया। ये ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट वीडियो में होगा। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आते होंगे। जैसा कि दोस्तों यदि आप डिटेल में हर एक चीज थियोरेटिकल एंड एमसीक्यू दोनों पढ़ना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे आप डेली बेसिस पे बन सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।